देश में 7 दिसंबर को भारतीय सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया जाएगा। इस मौके पर भारतीय स्टेट बैंक के छत्तीसगढ़ द्वारा झंडा दिवस के लिए एक लाख रुपए का डोनेशन भी दिया गया। बता दें कि यह दिवस थल सेना, नौसेना और वायु सेना के जवानों के लिए कल्याण हेतु मनाया जाता है और यह दिवस उन्नीस सौ उनचास से मनाया जा रहा है।
7 दिसंबर को हमारे देश में झंडा दिवस मनाया जाता है। झंडा दिवस का महत्व सबसे बड़ा ये है कि ये दिवस हमारे देश के नागरिकों को एक प्लेटफॉर्म देता है, एक, एक ओकेजन देता है, एक मौका देता है जिसमें वह अपनी सेना का, अपने शहीदों का सम्मान प्रकट करते हैं। इस झंडा दिवस में हमारे देश के सभी नागरिक, सभी संस्थान, चाहे वो औद्योगिक संस्थान हो, ऑफिसेज हो, स्कूल्स हो, वो सभी दिल खोल के एक राशि का दान करते हैं, जो राशि झंडा दिवस निधि के रूप में राज्य सैनिक बोर्ड में आती है। और इसके साथ हम हमारे भूतपूर्व सैनिक, शहीद परिवार और हमारे सैनिकों के आश्रितों की कल्याणकारी योजनाओं का क्रियान्वयन करते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य में करीब सैंतालीस अड़तालीस हज़ार के लगभग भूतपूर्व सैनिक और उनका परिवार उनके आश्रित हैं। उनके लिए, उनके पुनर्वास के लिए, उनकी शिक्षा, उनके स्वास्थ्य, रोज़गार के लिए ऐसी बहुत सारी योजनाएँ हैं जो कि हम अमल में लाते हैं। भारतीय स्टेट बैंक और भारतीय सेना का एक बहुत ही दृढ़ रिश्ता है। चाहे आप अरुणाचल में चले जाएं, चाहे आप लद्दाख में चले जाएं, चाहे आप राजस्थान के दूर दराज के इलाके में चले जाएं, आपको भारतीय स्टेट बैंक हमेशा दिखाई देगा। और एक सोल्जर वो हमेशा से ऑपरेशनल इलाके में भी जब रहता है तो उसकी जो फाइनेंशियल नीड्स है वो भारतीय स्टेट बैंक हमेशा पूरा करता है। अब जैसा श्री यादव जी ने बताया, फ्लैग डे के अवसर पे हम एक संक्षेपिका का प्रकाशन कर रहे हैं जिसमें भूतपूर्व सैनिकों के लिए सभी योजनाएं, सभी सुविधाएं और सैनिक बोर्ड और ज़िला सैनिक बोर्ड के बारे में जानकारियां उपलब्ध कराई जाएंगी। इस संक्षेपिका को प्रकाशित करने के लिए फ्लैग डे के माध्यम से state bank of India Raipur ने एक बड़ा अच्छा योगदान दिया है और मैं इनके लिए आभारी हूँ। मैं समस्त भूतपूर्व सैनिकों की तरफ से, उनके परिवार की तरफ से स्टेट बैंक का शुक्रिया अदा करता हूँ और मुझे ये विश्वास है कि जब ऐसे इंस्टीट्यूशन हमारे साथ में होंगे, हमारे शहीदों के परिवार के लिए, सैनिकों के परिवार के लिए किसी बात की चिंता करने की आवश्यकता नहीं होगी।
देखिए, आज हमारे साथ ब्रिगेडियर विवेक शर्मा जी हैं, जो यहाँ राज्य सैनिक बोर्ड है उसको हेड करते हैं। इनके नीचे करीब 10 से 11 डिस्ट्रिक्ट सैनिक बोर्ड भी हैं।
जो कि विभिन्न डिस्ट्रिक्ट्स में काम कर रहे हैं। बेसिकली जो ये इंस्टीट्यूशन है उसके बारे में शर्मा साहब ज़्यादा बताएंगे, लेकिन ये जो सोल्जर्स हैं उनके वेलफेयर के लिए है, क्योंकि एक सोल्जर कंट्री के लिए सुप्रीम सेक्रीफाइस के लिए हमेशा रेडी रहता है, 24 आवर्स हम सबको पता है। और उस सोल्जर्स की डेडिकेशंस एंड ऑनेस्टी के कारण हर सिटीजन कंट्री में सुरक्षित फील करता है, अपना बेटर कंट्रीब्यूट करता है सोसाइटी में। तो फ्लैग डे नज़दीक था एंड भारतीय स्टेट बैंक कंट्री की में एक बहुत ही महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूशन है, तो हमारा भी सोसाइटी के प्रति कुछ दायित्व बनते हैं। तो उन्हीं दायित्वों को निभाते हुए हमने कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी एक योजना है, उसके अंतर्गत आज हमने राज्य सैनिक बोर्ड को डोनेशन दिया है, ताकि वो जो हमारे सोल्जर्स हैं, उनकी फैमिलीज हैं, चिल्ड्रंस हैं, उनके वेलफेयर में काम आ सके। ये भारतीय स्टेट बैंक की तरफ से एक छोटा सा प्रयास है और एक एसोसिएशंस भी है सैनिक बोर्ड से, क्योंकि यदि ब्रिगेडियर साहब ने अपने स्पीच में भी बताया था, भारतीय स्टेट बैंक और सेना, सेना जब मैं यहाँ बोलता हूँ तो उसमें एयरफोर्स, नेवी और आर्मी तीनों शामिल हैं, पैरामिलिट्री भी शामिल हैं। उनका बहुत ही क्लोज रिलेशनशिप है। जहाँ कोई भी नज़र नहीं आता वो वहाँ एक भारतीय सैनिक और भारतीय स्टेट बैंक की एक ब्रांच नज़र, नज़र ज़रूर आएगी आपको। आप कन्याकुमारी से देख लीजिए, लेह लद्दाख में देख लीजिए। तो ये जो क्लोज एसोसिएशन है उसी को हम और स्ट्रेंथन करने के लिए एक छोटा सा प्रयास किया है। आने वाले टाइम में ये आगे भी बढ़ता रहेगा, ऐसी हमारी उम्मीद है।